Hello friends, a very warm welcome to all of you to the Success Educator. इस वीडियो में डिस्कस करेंगे OSI model से रिलेटेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। इसके रिलेटेड जो है मैंने ऑलरेडी दो वीडियो बना रखे हैं, उन वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ पे जाके आप चेक कर लें। पूरी प्लेलिस्ट भी आप वहाँ पे JOA IT related देख सकते हैं, काफ़ी सारे वीडियो जो है मैं बना चुका हूँ। इस वीडियो का जो है पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप जो है टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पे जाके डायरेक्टली आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए और वहाँ पे जो भी प्रीवियस लेक्चर मैंने लिए हैं उससे रिलेटेड सारे पीडीएफ वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। और साथ ही साथ जो है जो नई नोटिफिकेशन आती रहती है वो मैं यहाँ पे पोस्ट करता रहता हूँ। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। लेक्चर अच्छा लगेगा तो काइंडली लाइक जरूर करिएगा, चैनल को Subscribe कर लें नए स्टूडेंट जो भी हैं। First question is what are the responsibilities of data link layer. तो डेटा लिंक लेयर की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो डेटा लिंक लेयर पे क्या होता है, फ्रेमिंग, यानी कि जब डेटा जो है पैकेट्स की फॉर्म में आ रहा होता है नेटवर्क लेयर से, तो डेटा लिंक लेयर पे जब वो पहुंचता है वो फ्रेम्स में डिवाइड होता है, मतलब उससे भी छोटा हो जाता है नेट, ठीक है। इसके बाद एरर डिटेक्शन कहाँ पे होता है, डेटा लिंक लेयर पे होता है, याद रखिएगा, ठीक है। सीआरसी, सीआरसी क्या होता है, साइक्लिक रिडंडेंसी चेक, ठीक है ना। तो इससे ही आपका जो, जो एरर चेक हैं वो होते हैं, मतलब डिटेक्ट करता है आपके एरर्स को, कौन करता है, CRC, right. Then physical addressing, जो कि हम मैक एड्रेस भी बोलते हैं, तो मैक एड्रेस जो है कहाँ पे काम करता है, डेटा लिंक लेयर पे काम करता है। तो मेनली जो है ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है। What are responsibilities of network layer. Network layer की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं? सबसे पहले राउटिंग, यानी कि ये क्या बताएगा, पाथ डिटरमाइन करेगा, मतलब बेस्ट वे आपको बताएगा कि कहाँ से हम डेटा को सेंड करें, राइट। दूसरी बात आईपी एड्रेसिंग, एड्रेसिंग मतलब आपका जो लॉजिकल एड्रेस जो है ये लगा के देगा डेस्टिनेशन जो आपका फाइल होगा उस पर कि मतलब किसको भेजना है ये डेटा, ये सारी चीज़ें कौन देखता है, नेटवर्क लेयर देखता है और सिक्योरली पहुंचाता है डेस्टिनेशन पे। What are the responsibilities of transport layer. Transport layer की रिस्पॉन्सिबिलिटी में अगर आप देखेंगे तो फ्लो कंट्रोल और एरर करेक्ट जो है करेक्शन हमारी डेटा लिंक लेयर पे भी होती है। तो ध्यान में रखना इस बात को, एग्जामिनर जो है कभी भी इकट्ठे क्वेश्चन जो है ऑप्शन में नहीं देगा ये। तो flow control error detection main रूप से आपकी डेटा लिंक लेयर पे काम करती है, ठीक है, लेकिन कुछ हद तक जो है ट्रांसपोर्ट लेयर पे भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन मेन ये दो चीज़ें जो है आपने डेटा लिंक लेयर से ही याद रखनी है। बाकी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि सेगमेंटेशन में आपका डेटा जो है डिवाइड होता है, राइट, एंड मल्टीप्लेक्सिंग डीमल्टीप्लेक्सिंग कहाँ पे होती है, ट्रांसपोर्ट लेयर पे। इसके अलावा कनेक्शन एस्टेब्लिश कहाँ पे होता है वो भी यहाँ पे होगा। Sequencing, acknowledgement and three way handshake जी जो है यहाँ पे ट्रांसपोर्ट लेयर पे होगा। राउटर कौन सी लेयर पे काम करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आप सभी को पता भी होगा। नेटवर्क जो है हमारी नेटवर्क लेयर पे काम करता है राउटर, ठीक है, नेटवर्क इसका आंसर हो जाएगा। What is the port number of DNS and telnet. तो देखिए पोर्ट नंबर से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, काफ़ी बार रिपीट होते हैं। तो डीएनएस और टेलनेट का पोर्ट नंबर पूछा गया है, क्या क्या होगा। डीएनएस की बात करें तो डीएनएस का पोर्ट नंबर होता है 53 एंड टेलनेट का अगर आपको पूछा जाएगा तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 23।
ट्वेंटी थ्री होता है टेलनेट का, जिसको आप क्या बोलते हैं, फुल फॉर्म इसका टेलीटाइप, टेलीटाइप नेटवर्क इस, इसको बोला जाता है, याद रखिएगा इसका फुल फॉर्म। और टेलीटाइप जो ये टेल टेलनेट है, इसका इस्तेमाल कहाँ पे होता है, इसको हम इस्तेमाल में लेते हैं जब हम रिमोटली काम कर रहे होते हैं किसी कंप्यूटर में। तो रिमोटली काम करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ होता है, टेलनेट यूज़ होता है, राइट। और डीएनएस आप, आपको पता ही है कि जो आपका आईपी एड्रेस होता है वो नंबरिंग की फॉर्म में होता है, और डीएनएस उसको जो है आपका दूसरे कन्वर्ट करके देता है आपका alphabetic. Which service use both TCP UDP, तो टीसीपी और यूडीपी जो है आपका डीएनएस में यूज़ होता है, याद रखिएगा। डोमेन नेम सिस्टम इसका फुल फॉर्म है, राइट। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखेंगे दोस्तों कि टीसीपी कौन सा होता है, कनेक्शन ओरिएंटेड होता है या फिर कनेक्शन लेस होता है, और यूडीपी कौन सा होता है। इन दोनों का जो है अपने काइंडली कमेंट सेक्शन में ज़रूर आंसर लिखिएगा। पोर्ट नंबर आपको बताने हैं एसएमटीपी और पॉप थ्री का। तो पोर्ट नंबर याद रखिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात करते हैं एसएमटीपी और पॉप थ्री की। ये दोनों कहाँ पे यूज़ होते हैं, ये आपके ईमेल सिस्टम में यूज़ होते हैं, याद रखिए ईमेल में यूज़ होते हैं दोनों। सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल इसका फुल फॉर्म है, राइट। और ये जब आप मैसेज सेंड करते हैं वहाँ पे ये प्रोटोकॉल काम में आता है। और पॉप थ्री कहाँ पे काम आएगा, जब आप मैसेज को रिसीव कर रहे होते हैं वहाँ पे जो है पॉप थ्री का इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो एस एम टी पी का पोर्ट नंबर क्या हो जाएगा, एस एम टी पी का जो है आपका पोर्ट नंबर है ट्वेंटी फाइव एंड पॉप थ्री का क्या हो जाएगा एक सौ दस। Next is which layer term frames use. तो डेटा फ्रेम्स में कहाँ पे डिवाइड होता है, तो ये आपका डेटा लिंक लेयर में डिवाइड होता है। कौन से लेयर पे, डेटा लिंक लेयर पे। पैकेट्स में डेटा कैसे डिवाइड, कहाँ पे डिवाइड होता है, पैकेट्स में आपको डेटा देखने को मिलेगा कहाँ पे, नेटवर्क लेयर पे, नेटवर्क लेयर पे। नेक्स्ट इज सेगमेंट्स की फॉर्म में डेटा आपको कहाँ पे देखने को मिलता है, तो सेगमेंट की फॉर्म में अभी हमने डिस्कस किया था पहले भी, तो ये आपका ट्रांसपोर्ट लेयर पे होता है। क्या आंसर हो जाएगा, transport layer. Give some examples of protocol in application layer. तो एप्लीकेशन लेयर पे कौन कौन से प्रोटोकॉल जो है काम करते हैं, इनको एक बार देख लो। Hypertext transfer protocol, H T T P S, telnet, teletype network, ठीक है, तो S S H, D N S, F T P, F T F T P और D H C P, R I P. तो ये सारे जो है आपके काम करते हैं एप्लीकेशन लेयर पे। मैक्सिमम जो आपके प्रोटोकॉल हैं वो आपके एप्लीकेशन लेयर पे काम करते हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो याद रखिए इनको, इन पे एक बार नज़र मार लेना कि कौन कौन सा प्रोटोकॉल कौन सी लेयर पे काम करता है। पोर्ट नंबर आपको बताना है एफ टी पी का, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो ये किस लिए यूज़ में होता है, जब भी हम फाइल को डाउनलोड करते हैं या फिर फाइल को अपलोड कर रहे करते हैं इंटरनेट पे, तब हम फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का इस्तेमाल करते हैं, राइट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एफटीपी का जो है ये 21 नंबर के जो है पोर्ट नंबर पे काम करता है, 21 पे, right. Which layer specifies voltage, wire speed, pin out cables and move bits between the devices. अब यहाँ पे आपको आंसर साफ पता चल रहा है, यहाँ पे बिट्स की बात की जा रही है। डेटा बिट्स की फॉर्म में कहाँ पे जो है फ्लो करता है। दूसरी बात, केबल्स कहाँ पे यूज़ होती हैं, यानी कि फिजिकल चीज़ें जो है, फिजिकल डिवाइसेस कहाँ पे यूज़ होगी, तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, फिजिकल लेयर पे। ठीक है, बिट्स की फॉर्म में डेटा कहाँ पे ट्रैवल करता है, फिजिकल लेयर, जो कि आपकी फर्स्ट लेयर होती है OSI model में। Which layer combines bits into bytes and bytes into frames, uses MAC addressing and provide error detection. अब यहाँ पे दो चीज़ें हमने ऑलरेडी पढ़ी थी कि मैक एड्रेसिंग जो है वो कहाँ पे होती है और एरर डिटेक्शन। तो आंसर हमें मिल गया। और फ्रेम्स में डेटा कहाँ पे ट्रेवल करता है, वो आपका डेटा लिंक लेयर पे। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, data link layer. Next is which layer provides the physical transmission of data and handles error notification, network topology, flow control. तो ये भी आपकी कौन सी लेयर हो जाएगी, डेटा लिंक लेयर। क्योंकि दोस्तों फ्लो कंट्रोल मैंने आपको बताया था, एरर डिटेक्शन, एरर नोटिफिकेशन, और जो आपकी एक और ऐड हो गया कि टोपोलॉजीज कहाँ पे काम करती हैं। तो याद रखिए टोपोलॉजी जो होती है, नेटवर्क टोपोलॉजी, वो भी कहाँ पे काम करती हैं, वो आपकी डेटा लिंक लेयर पे काम करती हैं। तो इसका आंसर भी गाइस क्या हो जाएगा, data link layer. Which layer manages device addressing, tracks the allocation of devices on the network and determine the best way to move data. तो हमने पहले बात की थी कि बेस्ट वे कौन बताता है डेटा मूव करवाने का। दूसरी बात, एड्रेसिंग कहाँ पे होती है, राइट। तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, नेटवर्क लेयर। तो ये सब काम कहाँ पे होते हैं, नेटवर्क लेयर पे होते हैं। At which layer is routing implemented, routing की बात की जा रही है, जो कि enabling connections and path selection between the two streams. तो पाथ सिलेक्शन और राउटिंग कहाँ पे होती है, ये भी आपका आंसर क्या हो जाएगा, नेटवर्क लेयर पे होता है। आगे बढ़ते हैं। Which layer defines how data is formatted, presented, encoded and converted for use on the network. तो कौन सी लेयर जो है डेटा को फॉर्मेटेड के फॉर्म में प्रेजेंट करके देती है और एनकोड होता है जहाँ पे, ठीक है, और इसका आंसर क्या हो जाएगा, presentation layer. Presentation layer. ठीक, डेटा आपको फॉर्मेटेड की फॉर्म में, ठीक है, एनकोड होता है जहाँ पे फॉर्मेट होता है, और जो कन्वर्ट होता है for use on network is presentation layer. Presentation layer जो है अगर हम ऊपर से देखेंगे तो सेकंड लेयर है, और अगर आप जो है सेंटर वाले एंड से देखेंगे तो ये कौन सी लेयर हो जाएगी आपकी second layer. Which layer is responsible for creating, managing and terminating session between the two application.
तो यहाँ पे सेशन की बात हो रही है, सेशन को क्रिएट करना, मैनेज करना और उसे टर्मिनेट करना जो है कौन सी लेयर का काम होता है, ये आपका सेशन लेयर का काम होता है। याद रखिएगा session layer, right. So guys these were the important questions related to your OSI model. अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर करिएगा, और भी जो है मैं वीडियोस लेके आऊँगा अगर आपका रिस्पांस अच्छा रहता है, मैं बार बार बोलता हूँ। और साथ में जो है पीडीएफ इनके चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, और नए स्टूडेंट जो है चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।